ओके गाईज तो फाइनली काफी लंबे टाइम के इंतिसार के बाद सैमसंग ने रिलीस कर दिया है M34 5G स्मार्टफोन के लिए 1H 6.0 with Android 14 की स्टेवल अपडेट और दोस्तों ये अपडेट जो है वो इंडिया में रिलीस किया गया है तो आज किस नी वीडियो में मैं आप से तो वीडियो को अंति तक देखते रहिएगा और वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो लाइक, सियर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो चली वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो जैसा कि आप लोग home screen पे देख पारे होगे कि Samsung ने M34 5G स्मार्टफोन के लिए जो है वो 16.0 with Android 14 की stable update रिलीस कर दी है बात करें इसके update फाइल के बारे में तो 2277.50 MP की update फाइल दी गई है 1 November 2023 का latest security patch include किया गया है साथ ही साथ ये update जो है वो इंडिया में रिलीस गया गया है तो दोस्तो अगर आपके पास M34 5G का smartphone है तो आप लोग अपने phone के software update रैप में चेक आउट करो finally ये update जो है वो मिल चुकी होगी और अभी तलक आपके smartphone के अंदर update नहीं मिली है तो आपको यहाँ पे एक हफ़ते का इंतजार करना है और इन एक हफ़ते के अंदर अंदर में जो है वो आपके smartphone के अंदर confirm update जो है वो मिल जाएगी तो दोस्तो चलिए हम बात करते हैं one year 6.0 with android 14 के सभी new features के बारे में samsung नहीं यहाँ पे one year 6.0 के अंदर क्या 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 new features जो है वो add किया है तो सबसे पहले हम बात कर लेते lock screen के बारे में तो lock screen में clock के अंदर कुछ new font style जो है वो add किये गया उसके साथ clock को आप जो है वो lock screen पे कहीं भी move कर सकते हो तो one year 5.1 के अंदर move नहीं कर पाते थे लेकिन यहाँ पे 6.0 के अंदर जो है वो कहीं पर भी जो है वो clock को move कर सकते हो उसके साथ साथ यहाँ पे कुछ new clock की option भी दी गई है जो कि आप लोग अपने according design वाइस जो है वो अपने lock screen पे रख सकते हो बाकी lock screen की जो notification होती है न तो उसकी भी यहाँ पे transparency जो है न वो आप लोग अपने से set कर सकते हो कम या ज्यादा आप लोगों को notification की transparency रखनी है वो भी lock screen में जो है वो आपको features मिल जाती है आप अपने according यह सभी changes जो है न वो lock screen में कर सकते हैं चलिए जानते हैं अब हम home screen के बारे में तो दोस्तों यहाँ यहाँ पे home screen पे कुछ खास major changes जो है वो नहीं किये गए बस application के color को जो है वो minor सा change किया गया है ठीक है application के color को थोड़े मोरे यहाँ पे change किये गए जो कि अपकोस हमारे phone के home screen को काफी cool या बैतरीन सा look जो है वो provide कराता है बात करें notification पैनल के बारे में तो दोस्तों यहाँ प top left से swipe करोगे तो notification दिखेगा उसके साथ साथ top right से swipe करोगे तो notification पैनल मिलेगा जिसमें जो है वो कुछ बड़े बड़े से icons add कर दिये गए जैसे की wifi के icon फिर से bluetooth के icon जो है वो बड़े बड़े से add कर दिये गया है उसके बाद आप लोगों को जो है वो यहाँ पे brightness control भी काफ notification पैनल जो है ना वो हमें 16.0 में दी गई है जो की completely redesign notification पैनल को किया गया है जैसे कि आप लोग यहाँ पे 1.5.1 या फिर से 1.5.0 की notification देखते हो तो अगला completely changes जो किया गया है वो दोस्तो weather application में किया गया यहाँ पे weather application को completely redesign कर दी गई है weather की सभी information जो है वो add देखने के लिए मिल जाती है उसके साथ साथ visit भी यहाँ पे improve की गई है ठीक है जैसा कि आप लोग home screen पे देख पा रहे होगे कि weather की जो visit होती है उसे भी improve किया गया है home screen पे अगर आप set करते हो तो कुछ इस परकार से आपको cool सा look जो है वो दिखने के लिए मिलेगा उसके साथ camera में भी जो ह करोगे और automatic जो है वो यहाँ पे picture click हो जाएगा तो यह features आपको visit के अंदर देखने के लिए मिल जाती है चलिए जानते हम settings के बारे में तो देखिए यहाँ पे settings में जो है वो कुछ खास changes नहीं किये गया है ठीक है थोड़े मोरे से जो है वो design को improve करने की courses की गई है और यहा माइनर माइनर से यहाँ पे changes किये गया है या कह सकतो की redesign किया गया है बाकी setting के अंदर battery के जो है वो अलग से section बना दिये गया है और यहाँ पे battery के section पे आप click करोगे तो दोस्तों यहाँ पे battery के जो profile icon है ठीक है उसको completely redesign कर दिया गया है काफी सारे information जो है वो battery के आप लोगो माइनर से changes तो already camera में किये गये है उसके साथ photo resolution का भी option जो है वो दिया गया है और दोस्तों यहाँ पी क्या होता था कि जब हम कोई भी photo click करते थे तो उसमें जो है न वो date and time जो है वो add हो जाता था वन यह 5.1 के अंदर लेकिन दोस्तों यहाँ पे वन यह 6.2 में क्या कर सकते आपकी date and time को जो है न वो edit कर सकते हो मानों कि अगर आप 10 दिन पहले यहाँ पे कोई भी photo click किये हो और उसे आज ठीक है present day में आपको किसी को send करना है past की photo अगर आपको future में send करना है यह present day में send करना है ठीक है तो आप यहाँ पे date and time को जो है न वो edit करके send कर सकते हो जो कि यह यहाँ पर 1-year 6.0 में यह features आट कर दी गई है, यह features आपको camera के अंदर देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है, तो अब अगर हम बात करें security and privacy के बारे में, तो देखी यहाँ पर security and privacy application को completely redesign किया गया है, और इसमें भी आप लोगों को छोटे मोटे changes वो सभी जगा देखने के लि तो अब कोस आपको सभी features वो मिलने वाली, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो, तो वीडियो को like कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार visit कियो, तो चैनल को subscribe करके bell notification जरूर प्रेस कर लिजिएगा, साथी साथ वीडियो को अंत तक देखते रिएगा, क्यूंकि 16.2 में काफी साथी new features वो दिये गया है, और सभी features को मैं यहाँ पर one by one करके जो है, वो explain कर रहा हूँ, दोस्तों यहाँ पर अगला feature जो add किया गया, वो music application में add किया गया, ठीक है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकतो कि music की visit जो है, वो कुछ इस परकार से आप लोगो notification हो गया, notification हो गया, अलग ही wave आप लोगों को यहाँ पर music के app में देखने के लिए मिलने वाला है, ठीक है, मतलब कि notification के अंदर जो है, वो wave impact का option finally include कर दिया गया, जब भी आप music play करोगे, तो कुछ इस परकार का wave impact जो है, वो music notification या फिर से lock screen के अंदर जो है, वो मिलने वाली जो की काफी खुबसूरत सा music notification हमें देखने के लिए मिलता है, ये भी feature जो है, वो 1.8.6.2 के अंदर add किये गये हैं, अगले feature के बार में बात करें तो दोस्तों यहाँ पे permission used में new features देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है, जो भी apps के permissions होते हैं तो उसमें app icons जो है न, वो add कर दिये गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकतो कि 1.8.5.1 में जो है न, वो app icons add नहीं किये गये थे, लेकिन यहाँ पे permissions used में जो है, वो app icon add कर दिये गया है, जो की interface को काफी खुबसूरत बनाता है, उसके साथ साथ यहाँ पे calendar में drop and down का जो है, वो features add कर दिया गया, पहल आप जो है, वो directly यहाँ पे air को select कर सकतो, तो यह आपको calendar में feature जो है, वो मिल जाती है, उसके साथ साथ Wi-Fi में भी जो है, वो काफी अच्छी changes यहाँ पे की गई है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे comparison भी देख सकतो, कि 1.8.5.1 में आप लोगों को Wi-Fi में जो है न, वो quick share का option म आली हम बात करें, my files के बारे में, files application में क्या-क्य changes किये गए, तो दोस्तों, यहाँ पे files application को जो है, वो completely redesign किया गया है, काफी अच्छी improvements जो है, वो files में की गई है, अलग-अलग sections आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती है, color जो है, वो काफी अच्छी यहाँ पे add किये साथ-साथ अगर कोई QR code है, तो 1A5.1 में क्या होता था, कि QR code scan नहीं हो पाता था, आप text को अलग कर सकते थे सिर्फ, लेकिन अब क्या हो गया है, कि यहाँ पे QR code को आप अलग भी कर सकते हो, साथ-साथ gallery में कोई peak है, तो gallery में ही QR code को scan कर सकते हो, तो यह feature आप लोगों को जो साथ-साथ-साथ gallery में ही photo आप कोई भी open करते हो, उसके information वाले section में जाओगे, या details वाले section में, तो background effect, उसके बाद remaster, object eraser, यह सभी detail वाले option में ही देखने की मिल जाता है, जबकि 5.1 में क्या होता था, कि editing tools में जाते थे, तो उसमें यह सभी features आपको मिलता था, background effect का, remaster का, फिर से object eraser का, लेकिन यहाँ पे details वाले option में ही जो है, वो इन सभी features को add कर दिया गया है, और दोस्तों बात करें अगले feature के बारे में, तो Samsung के official keyboard में जो है, वो कुछ emojis को add किये गया है, उसके साथ-साथ emojis के color को यहाँ पे change करने की कोशिस की गया है, और उसके shape and size को भी जो की काफी cool या फिर से funny साथ जो है, वो हमें emojis इसमें देखने के लिए मिलता है, साथ-साथ यहाँ पे animation भी कुछ जो है, वो new add किये गया है, ठीक है, 16.2 में जो भी हमें animation देखने के लिए मिलती है, वो भी काफी cool cool सी animation जो है, वो मिल जाती है, तो दोस्तों यह सभी highlighting features थी, जो की 16.0 में आपको मिलती है, वैसे चूटे मोटे से काफी साथे features जो है, वो इस update में include किये गए, अब हम बाप कर लेते हैं कि क्या-क्या bugs हमें देखने के लिए मिलती है इस update के अंदर, और वो सभी bugs जो है, वो कपतलक fix हो सकती है, तो दोस्तों यहाँ पे इस update के अंदर जो है न, वो थोड़ी सी heating issue, थोड़ी सी battery drain, थोड़े मोड़े हमें lag भी जो है, वो देखने के लिए मिलते है, day-to-day life में आप लोग कोई भी application यूज़ करोगे, तो वो जो है, crash हो सकता है, तो यह सभी bugs जो है, वो हमारे को 186.0 के stable update में देखने के लिए मिलती है, अब बा lighting features, छोटे मोटे features काफी सारे include कर दिये गए, जो कि आप लोग day-to-day life में यूज़ करोगे, तो अफकोस यहाँ पे आपको एक फीचर जो है, वो पता लगने वाला है, hopefully आपको वीडियो काफी पसंद आई हो, वीडियो पसंद आई हो, तो like, share and subscribe जरूर कर लेना, उसके साथ साथ description में telegram group की link दी गई है, तो आपने अभी तक वहाँ पे जोइन नहीं किया है, तो वहाँ पी जोइन जरू कर लीजिगा, तो मिलते एक नई वीडियो में, तब तक के लिए, जैहिन बंदे महात्रम